कास गंज में विवाद के चलते फेस्बुक पर घटना को लेकर अभधर टिपनी करना एक युवक को भारी पड़िया पुलिस ने अभधर टिपनी करने वाले के खिलाफ मामला दर्च कर लिया है और जिसके फेस्बुक अकाउंट से या टिपनी पोस्ट की गई उसको गिरफतार कर लिया गया है शोसल साइस पर धार्मिक भावनाय भड़का कर सोहाट बिगारने की प्रयास किये जाने का या मामला हर्दोई के कोतवाली कचोना का है यहां कस्वा निवासी मुहमद सल्मान सल्लू के फेस्बुक अकाउंट से एक पोस्ट डाली गई जो काफी विवादित थी और धार्मिक भावनाय आहत करने वाली थी इस पोस्ट के समर्थन में तीन अनियूवकों की फोटो भी पोस्ट की गई थी वहीं शोसर मीडिया पर जैसे यह पोस्ट हुई कुछ देर बाद ही इसकी चर्चा सुरू हो गई और लोगों में आक्रोश फैनने लगा वहीं इस मामले की जानकारी हर्दोई में उच अधिकारियों को लोगी तो पुलिस सक्री हो गई और आनन फानन में युवक को गिरफ तार कर लिया गया पेशे हर्दोई के सावन डाता सुनेल कुमार की खास रिपोर्ट